हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल yahoo baba पे। ये हमारा php course से रिलेटेड 184 tutorial है और इस कोर्स के अंदर php oops का जो हमारे पास यहाँ पे ऑटो लोड नाम का एक मैजिक मेथड आता है उसके बारे में सीखने वाले हैं। देखिए, मान लीजिए हमने यहाँ पर अलग-अलग चार क्लासेस बनानी है। एक है A B C, X Y Z, E F G और के एल एम। अब इन चारों क्लासेस को मैं सिर्फ एक ही पेज के अंदर बनाना चाहता हूँ। तो अगर हम इतनी सारी क्लासेस को एक ही पेज के अंदर अगर बनाएंगे तो उस पेज का जो कोड होता है वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, क्योंकि सभी क्लासेस के अपने अपने मेथड्स हैं, अपनी अपनी प्रॉपर्टीज़ हैं। एक ही क्लास के अंदर अगर पांच मेथड्स भी आ रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि उस पेज का जो कोड है काफ़ी ज़्यादा लेंथी भी हो जाएगा और कॉम्प्लेक्स भी हो जाएगा। तो उस कॉम्प्लेक्सिटी को कम करने के लिए हम यहाँ पे बेसिकली करते क्या हैं, इन अलग-अलग क्लासेस को अलग-अलग फाइल्स के अंदर डाल देते हैं। देखिए, जैसे मैंने यहाँ पर अलग-अलग नाम की एक फाइल बना ली और उन सारी फाइल्स को अगर मैं एक ही फाइल के अंदर के अंदर यूज़ करना चाहता हूँ तो यहाँ पर मैं php का फंक्शन यूज़ कर सकता हूँ, रिक्वायर या इंक्लूड। तो देखिए, यहाँ पर मैंने रिक्वायर फंक्शन को यूज़ करके चारों अलग-अलग फाइल को यहाँ पे यूज़ कर लिया, जिसकी हेल्प से मैं इन चारों क्लासेस को एक ही फाइल के अंदर यूज़ कर सकता हूँ और इस पेज की कॉम्प्लेक्सिटी भी नहीं बढ़ेगी। अब यहाँ पे एक बात पे गौर कीजिए कि इन चारों फाइल्स को यहाँ पे यूज़ करने के लिए मैंने इस लाइन को बार-बार लिखा है। आप देख रहे हैं, सिर्फ इसमें फाइल का नेम ही अलग है। तो हो सकता है यहाँ पर अभी हमारे पास सिर्फ चार ही क्लासेस हैं, हो सकता है चालीस क्लासेस हो, और उसको अगर हमने एक ही फाइल के अंदर यूज़ करना है तो हमें बार-बार इस लाइन को यूज़ करना पड़ेगा। तो इस लाइन को बार-बार ना लिखना पड़े एक ही फाइल के अंदर, तो यहाँ पर हमारे पास php के अंदर एक फैसिलिटी आती है जिसको हम कहते हैं autoload method. Autoload method की हेल्प से हम जो ये बार-बार ये कोड लिख रहे हैं रिक्वायर करके, इसको लिखने की जरूरत नहीं रहेगी। ये सब हम कैसे कर सकते हैं, इसके लिए मैं आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता हूं। तो आइए शुरू करते हैं प्रैक्टिकल। यहाँ देखिए, वेब एडिटर के अंदर मैंने अपनी एक फाइल बना ली है जिसका नाम मैंने रखा है autoload hyphen method dot P H P. अब यहाँ पर मेरे को अलग-अलग क्लासेस को अलग-अलग फाइल्स के अंदर डालना है, तो उसके लिए यहाँ पर मैं एक अलग से फोल्डर भी बना लेता हूँ जिसका नाम मैं रख देता हूँ क्लासेस। ये देखिए, अब इस क्लासेस नाम के फोल्डर के अंदर यहाँ पर मैं दो अलग-अलग फाइल्स बना लेता हूँ। एक का नाम मैं रख रहा हूँ फर्स्ट डॉट पी एच पी और एक फाइल और बना लेता हूँ इसी फोल्डर के अंदर सेकंड डॉट पी एच पी। ये देखिए, अब इन दोनों फाइल्स के अंदर फर्स्ट और सेकंड के अंदर मैं यहाँ पर क्लासेस भी बना लेता हूँ। तो यहाँ पे जो मैं क्लास बना रहा हूँ उसका नाम ही मैं वही रख रहा हूँ जो फाइल का नाम है फर्स्ट। और इसी के अंदर मैं यहाँ पर एक कंस्ट्रक्टर फंक्शन भी बना लेता हूँ। इसको मैं साइज दे रहा हूँ पब्लिक।
ये देखिए, अब इसके अंदर यहाँ पर मैं एक मैसेज भी प्रिंट करा देता हूँ कि जिससे मुझे पता लग जाए ये कौन सी क्लास का कंस्ट्रक्टर फंक्शन है। तो यहाँ मैंने लिख दिया हेलो फ्रॉम फर्स्ट क्लास। अब बिल्कुल इसी कोड को मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पे जो हमारे पास दूसरी फाइल है सेकंड डॉट PHP, इसके अंदर भी मैं यहाँ पर एक क्लास बना लेता हूँ सेकंड नाम से, जो कि फाइल का नाम भी है। ये देखिए, इसके अंदर भी कंस्ट्रक्टर फंक्शन है, बस इसके अंदर मैसेज चेंज कर देता हूँ हेलो फ्रॉम सेकंड क्लास। अब इन दोनों फाइल्स को मैं एक ही फाइल के अंदर इंक्लूड करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर मैं PHP का इंक्लूड फंक्शन भी यूज़ कर सकता हूँ या रिक्वायर फंक्शन भी। तो यहाँ पर अभी मैं रिक्वायर फंक्शन यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पर जो हमारा फोल्डर है वो देखिए वो है क्लासेस, और जो हमारी मेन फाइल है autoload hyphen method dot P H P वो इस फोल्डर से बाहर है। तो यहाँ पर सबसे पहले मेरे को फोल्डर का नेम बताना है जिसका नाम है क्लासेस, उसके बाद हाइफन लगा के फर्स्ट डॉट PHP। ये देखिए, अब मैं इसी लाइन को डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पर फाइल इंक्लूड कर लेता हूँ सेकंड डॉट PHP, वो भी इसी फोल्डर के अंदर है, क्लासेस के अंदर, आप देख सकते हैं। अब इसके बाद मैं क्या करता हूँ, अगर मैं इन क्लासेस का कोई भी ऑब्जेक्ट बनाना चाहता हूँ तो यहाँ पर जस्ट मेरे को उसका एक नाम लेना है ऑब्जेक्ट का, जैसे मैं नाम ले रहा हूँ टेस्ट और यहाँ पे लिख लेता हूँ न्यू। अब देखिए, जैसे मैं फर्स्ट क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना चाहता हूँ तो यहाँ पे जस्ट मेरे को लिखना है फर्स्ट। ये देखिए, मैं आपको टेस्ट करा के दिखाता हूँ। मैं फाइल को सेव किया और यहाँ कर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फाइल इंक्लूड भी हो चुकी है और उसका ऑब्जेक्ट भी सक्सेसफुली बन चुका है। अब इसी तरह मैं सेकंड को भी यूज़ करके देख सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको लिख के दिखाता हूँ सेकंड। ये देखिए, यहाँ मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए, हेलो फ्रॉम सेकंड क्लास। अब यहाँ पे आप देखिए, इसके लिए मेरे को दो लाइंस को लिखना पड़ रहा है बार बार रिक्वायर। हो सकता है यहाँ पर 20 हमारे पास अलग अलग क्लासेस हो, तो उसके लिए तो मेरे को यहाँ पर फिर 20 बार यहाँ पर रिक्वायर फंक्शन को यूज़ करना पड़ेगा। तो उससे बचने के लिए हमारे पास यहाँ पे PHP के अंदर एक मेथड आता है जिसको हम कहते हैं ऑटो लोड। तो उसके लिए हमारे को यहाँ पे क्या करना है, मैं यहाँ पर इस वाली लाइन को तो अभी कमेंट कर देता हूँ और इसके नीचे जाकर यहाँ पर मैं एक फंक्शन बना लेता हूँ और इसका नाम मेरे को देना है ऑटो लोड, और ये एक मैजिक मेथड है, तो इससे पहले मेरे को दो बार अंडरस्कोर का साइन देना है। ये देखिए, ये मेरा ऑटो लोड मेथड बन चुका है। अब इसके अंदर जस्ट मेरे को करना क्या है, देखिए मैं इन वाली फाइल्स को इंक्लूड करना चाहता हूँ, जितनी भी क्लासेस नाम के फोल्डर के अंदर मैंने अलग अलग क्लासेस के लिए जो फाइल्स बनाई हैं, तो उसको मेरे को यहाँ पे यूज़ करना है। तो उसके लिए भी मेरे को यहाँ पर रिक्वायर फंक्शन को यूज़ करना है।
मैं इसको लिख लेता हूँ यहाँ पे, ये देखिए रिक्वायर, सबसे पहले मैंने फोल्डर का नाम दिया। अब जो ये मेरे पास यहाँ पे फाइल का नाम आप देख रहे हैं, ये नाम मैं उठाऊंगा डायनामिकली। तो उसके लिए देखिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, यहाँ पर मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ जिसका नाम ही मैं रख देता हूँ क्लास, जिससे मेरे को ईजिली पता भी लग जाएगा। और यहाँ पर मैं जो भी मैं यहाँ पे क्लास का नाम पास करूँगा वो नाम मैं यहाँ पे यूज़ कर लूँगा। और इस नाम के बाद मेरे को php भी लिखना है, क्योंकि फाइल के नाम के बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे php है। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, पहले कॉन्कैटिनेशन का साइन देता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ डॉट PHP। ये देखिए, अब मैं आपको बताता हूँ कि ऑटो लोड फंक्शन वर्क कैसे करता है। देखिए, जैसे ही मैं किसी भी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, जैसे मैंने यहाँ पे रखा है नाम सेकंड या फर्स्ट, कोई भी नाम मैं रखता हूँ, तो पहले जो ये हमारा ऑब्जेक्ट है ये चेक करेगा ये क्लास कहाँ बनी हुई है, क्योंकि हमने यहाँ पर इसको यूज़ तो किया नहीं है कहीं रिक्वायर फंक्शन को लगा के, या इस पेज के अंदर भी इस क्लास को कहीं पर डिफाइन नहीं किया हुआ। तो जैसे हमारा कंस्ट्रक्टर फंक्शन अपने आप चल जाता है, बिल्कुल वैसे ही जैसे हम किसी भी क्लास का अगर ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो हम उस पेज के अंदर जितने भी ऑटोलोड नाम का कोई भी फंक्शन बनाते हैं वो भी अपने आप चल जाता है और उस फंक्शन के अंदर ऑटोमेटिकली वो वाली क्लास चली जाती है जिस क्लास का भी हमने ऑब्जेक्ट बनाया होता है। देखिए, जैसे मैं यहाँ पर सेकंड पास कर रहा हूँ तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली नेम ही चला गया सेकंड, तो सेकंड नाम की जो क्लास है वो यहाँ पर मैंने यहाँ पे कॉल कर ली, आप देख रहे हैं। तो यहाँ पर सेकंड गया, यहाँ पर चला गया सेकंड डॉट PHP। तो जो मेरी यहाँ पर सेकंड डॉट PHP नाम की फाइल है वो अपने आप कॉल हो जाएगी और उसके अंदर जोन सी भी क्लास है उसका यहाँ पे ऑब्जेक्ट बन जाएगा। तो यहाँ पे मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ देखिए हमारा जो कोड है बिल्कुल सही से चल रहा है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक दूसरा ऑब्जेक्ट भी बना लेता हूँ। इसी लाइन को मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ और यहाँ पे नाम रख देता हूँ टेस्ट वन, और यहाँ पे जो क्लास है उसका नाम है फर्स्ट। ये देखिए, तो यहाँ पर भी मैंने फाइल को सेव किया और यहाँ कर फाइल को रिफ्रेश। ये देखिए, सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट बन रहा है वो है सेकंड क्लास का, उसका कंस्ट्रक्टर फंक्शन अपने आप चल गया। उसके बाद जो हमारे पास हमने ऑब्जेक्ट बनाया था वो था फर्स्ट नाम की क्लास का, तो उसका भी कंस्ट्रक्टर फंक्शन अपने आप चल गया। तो इस तरह अगर मैं दो फाइल्स की जगह बेशक यहाँ पर 20 फाइल बना दूं या 200 फाइल बना दूं या बेशक 2000 फाइलें भी बना दूं तो उससे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। मेरे को बार बार इस तरीके का रिक्वायर कोड लिखने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो मैं इसको रिमूव कर सकता हूँ। अब जस्ट मेरे को यहाँ पर ऑटो लोड फंक्शन ही चलाना है और जैसे ही मैं किसी भी क्लास का अगर ऑब्जेक्ट बनाऊंगा तो ये फंक्शन अपने आप रन हो जाएगा और यहाँ पे पास कर देगा क्लास का नाम। बस मेरे को यहाँ पे ये बात का ध्यान रखना है कि क्लास का नाम मैं वही रख लूँ जो कि मेरी फाइल का नाम है। देखिए यहाँ पर मैंने वही नाम रखा है जो फाइल का नाम है फर्स्ट डॉट PHP, यहाँ पर भी क्लास का नाम वही रखा है और सेकंड के केस में भी मैंने ऐसे ही किया है। तो ये था हमारा auto load function.
Hope so आपको ये हमारा वीडियो ट्यूटोरियल अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए। अगर आप ऐसे ही रेगुलर अपडेट चाहते हैं तो हमारे चैनल yahoo baba को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.